एक हेलो प्रेंट्स के सब आप सब आई होप सब बढ़े आऊँगें सब मस्तेमें अज किस वीडियो में राजस्तान प्लिस कोनेटेबल दो जारो किसके ऑनलाइन फॉर्म फिलिप करने के बारे में पूरा फ्रोसेस वीडियो में लेकर आया हूं कि किस प्रकार से आप राज्तान पुलिस दो जारे किस का उनलाइन फॉर्म कर सकते हों वह भी अपने घर बेटे मोबाईल से नाए भीनाई मित्र के अपने मोबाईल से यह फॉ जरूर बने रहे हैं क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफी हेल्फुल होने वाला है तो फ्रेंड्स ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हैं चीज़ा चलते हैं अपने ख्रोम ब्राउजर की स्क्रेंट पर तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बार इसमें सर्च कर लेना एससो सर्च करने के बार में आपको एससो के इस वेफसाइट पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बार में आपको यहां अपनी अप पास्वर डाल के लोगिन कर लेना है जैसे प्रेंट्स आप SSO लोगिन करोगे तो आपके समय यहां requirement strict 2 वाला option नजराएगा तो उस पर क्लिक कर लेना है requirement strict 2 वाला option पर क्लिक करने के बाद में आप friends थोड़ा सा process लेगा उसके बाद में आपके समय यह वाला page open हो जाएगा तो friends यहां पर आप देख पार है requirement of countable 2021 अप्लाएगा तो आपको इस वाले option पर क्लिक कर लेना है तो friends यह ही से आप राश्तन प्लिस 2020 के form अप्लाएग कर पाऊगे तो friends मैं यहां पर इस पर क्लिक कर लेता हूं तो friends आपको यहां पर जिस फी फोर्च आपको आवेदर करना है उस पर क्लिक कर लेना है तो मैं यहां countable, general, non, tsp वाले option select कर लेता हूं उसके बाद में आपको basic details वाला option आ जाएगा तो आपको यहां अपनी द्यान से अपनी details फिल कर लेने सबसे पहले हैं आपको आवेदर का नाम फिल करना है, उसके बाद में अपको link select कर लेना है उसके बाद में अपन विवाय कि स्थिति को select कर लेना है, उसके बाद में आपको इसको link छोड़ देना उसके बार में आपको अपना यहां mobile नमर फिल कर लेना जो आपका चालू नमर उसके बार में आपको एक alternate mobile नमर फिल कर लेना है अगर आपके पास मोज़़त हो अन्यता इसको खाली चोड़ सकते हो फिर यहां email जिले से आवेदन करना चाहते हो तो उसको आपको यहां पर फिल कर लेना है तो फ्रेंट्स यह इससे आपको अपना जिस भी आप जिले से आवेदन करना चाहते है उसको दियान से स्लेक्ट कर लेना अगर आप यहां तो इसलिए मैं जल्दी सीर लेता हूं तो फ्रेंट्स जीसा कि आप देख पा है विक तो यह जली सीर्ट्स लेता हूं तो फ्रेंड्स जिसा कि आप देख पा रहे होगे हमने आपने पूरी बेसिक डिटेल को अच्छे से फिल कर लिया है इसको आपको अच्छे से चेक कर लेना ताकि कोई आपको आपना फेले आपको यहां पर दियान रगने कि आप पहले कि अपर कुछट करने अनलेटन 9S ÈC得 लेना Complete detail fill करने अगे आप वह दर कंड्रे में निवास करतें तो यहां यह सलेक्ट करना उसके बार में आपको sings neural करके नीचे आ जाना और इसके आए और अगर बार की पारना में Schmidt करना है यहां फेलेके कळ कने मिकंद स्थाइक करने हैं इसके हुआ बार में प्राइब का हुआजड़े से कम कके स अगर नहीं हो तो ङूँआ करना है यहां ज exist करना लेता हुआ हुआ कि उसके बार में आपको यह gone नीचे आ जाना है उसके बार में आपसे पूचा जाएगा कि आपके पास पुलिस समंदरी विश्ची में कोई डिग्री या डिप्लम है अगर आपके पास हैं तो यस करना नहीं तर नो स्लेक्ट रखना है उसके बार में अत्रीक तरेन इसको से खाले छोड़ देना उसके बार में आपके प्रेशन डिटेल्स वहल अफ्शन आ जाएगा उसमें आपको 10 12th और ग्रेजुएशन और फॉस्ट ग्रेजुएशन की Completely detail fill कर लेने तो मैं यहाँ जल्दी से अपने detail fill कर लेता हूं तो आप फ्रेंड समयने अपनी qualification अच्छे से यहाँ fill कर ले हैं उसके बार में आपको यहां चेक बोस पर क्लिक कर लेना है और ओक्या पर क्लिक कर लेना है उसके बार में आपको यहां पर नो पिछलेट करना है उसके बार में नेक्ट पर क्लिक कर लेना है तो फ्रेंड्स उसके बाद में आपके समने फोटो और शिगनेचर वाला फोटल ऑपन हो जाएगा, तो यहां आपको अपना पचास से सो कयविक अंतर अपना फोटो और शिगनेचर से अपलोड कर लेना, फोटो के साथ 500 से और 50 क कय बीक है बीच में होने चाहिए, और शिगन या उसके बार में नीचे आप देख पारी हों यहाप आपको eody Parent के लिह फूचा जाएगा तो आपको body Mark Field कर लेना है कि किया किस प्रकार कोई निश्वन हो तो आपको सेलेक्ट कर लेना है उसके बार में आपको Nick for Click कर लेना है नेक्ट पर कलिक करने के बाद में आपको समने अपने फॉर्म का प्रिवू आ जाएगा तो आपको उसको अच्छे से चेक करना कि किसी प्रगारी गलती न रहने पाए उसके बार में ही आप चलन काटना है फ्रेंस आप यहां देख पार हों इसमें लिखा है यह केवल पूर आप लोकन है पुरिश्ट आपका अप्लेकिस नहीं और आपको अंपर जमाहोने के बार में जनरेट होगा तो आपको यहां पर इस जेके पहुत कर लेना है और पश्रपर क्लिक करना होगा जैसे फ्रेंट्स आप पेपीस पर क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट वाले उप्सन पर डिडाइरेक्ट कर देगा तो फ्रेंट्स आप देख पा रहे हैं कि मेरे फॉर्म की फीस 400 टोकन यहां आ चुका है तो यहां पर एक ट्रांजेक्शन नम्मर भी दिखा दे रहा होगा आ तो फ्रेंट इसके बार में आपको स्क्रोल डाउन करके नीचे आना है और पेपीस पर क्लिक कर लेना है उसके बार में और के पर क्लिक करेंगे और उसके बार में आपको यहां पर पेमेंट वाले उप्सन पर आ जाएगा तो यहां आपको अगर यूपार से पेमेंट करना ह यह पर net banking से payment करना तो वो select क्लिक कर लेना है हम यहां net banking से payment करने वाले तिया net banking select करके और अपने bank का choose कर लेंगे उसके बार में पेन आफ क्लिक करेंगे जैसे आप पेन आफ क्लिक करोगे तो आपको इमित्र डेस बोर्ड पर payment के लिए redirect कर देगा इस प्रकार net banking के माधियम से आप अपना आवेदन की फीज जिमा करा सकते हो फ्रेंडड अगर आपको राश्तन फेल इन कोंस्टेबल कि अगर दो फ़ील करना चाहते हों तो आप आप एक एससाईर एडि से दो फ़ील कर सकते हैं उसका सेम प्रोसेस रहेगा बट मेरी राही तो यह है कि अगर आप इसाईर इसे को में रिचित नहीं रहेगा अन्यता आपका अगर SSO ID से अगर आप दो form fill करते हो तो reject भी हो सकता है friends अगर आप दो form fill करोगे तो उसमें आपको किसी परकार की कोई समस्या नहीं आएगा और आप दो form fill करते हो तो आप अलग-अलग दो जगह से select होने के विएर पर आ सकते हो friends मेरे कई दोस्तों ने पिछली बार भी दो डबल आवेदन कियाते तो और डबल आवेदन से वह select भी हो याते तो इस परकार से आप डबल आवेदन करके अपना form fill कर सकते हैं